हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर जी के जी एस का टेस्ट लगाएंगे, जहाँ पर आपके टॉप थर्टी क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तीस प्रश्न आपके डेली कराए जाते हैं और डेली आप रिवीजन कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे प्रश्न होते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न है कि अजंता और एलोरा की गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? अजंता और एलोरा की गुफाएं किस राज्य में हैं? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट, यहाँ पर आपका डी नंबर जो आपका महाराष्ट्र है, ठीक है। महाराष्ट्र में जो आपका एक जगह पड़ती है आपकी कहाँ, औरंगाबाद, ठीक है। औरंगाबाद में आपकी कह सकते हैं गुफाएं हैं। कुल देखा जाए तो आपकी उनतीस गुफाएं, कितनी, उनतीस गुफाएं थी, जिसमें से अब शेष वर्तमान में देखा जाए तो छः गुफाएं ही शेष आपकी बची हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो आपकी गुफा नंबर सोलह और गुफा नंबर सत्रह थी, ठीक है, ये गुप्तकालीन है। ये आपकी यूपी पीसीएस दो हज़ार अठारह में क्वेश्चन पूछा गया था कि जो दो हज़ार सोलह और, अ, मतलब दो, अ, सोलह और सत्रह नंबर की जो गुफा नंबर है वो किससे संबंधित थी, तो आपकी गुप्तकालीन सी थी, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को आप बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि बांदीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? बांदीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन राइट, यहाँ पर आपका कौन सा, आपका सी नंबर आपके कर्नाटक में, ठीक है, कर्नाटक में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में, ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी। और यहाँ पर याद रखिए पहला पॉइंट कि जिम कार्बेट, ठीक है, जिम कार्बेट जो कि, अ, पहला भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क था, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंतीस में आपकी की गई थी, ठीक है। और इसका पहले नाम था वो आपका हेली नेशनल पार्क था, किसका, आपके जिम कार्बेट, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, यहाँ पर कह रहा आपसे कि भारत में बहते हिमखंड के द्रव्यमान के कुल दसों भागों में से कितना जल तल के ऊपर होगा? मतलब आप देखते हैं कि बर्फ के रूप में काफ़ी पानी है, है ना, तो सागर में बहते हिमखंड के द्रव्यमान के कुल दसों भागों में से कितना जल के ऊपर, अ, मतलब तल के ऊपर होगा, तो तल के ऊपर आपका वो एक भाग है, ठीक है, कितना है, एक भाग, ठीक है। ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा एक भाग। मतलब कह सकते हैं कि हिमखंड का दसवां भाग जल से ऊपर आपका दिखता है, ठीक है। ये आपका कह सकते हैं एक रूल था जो कि आपके आर्किमिडीज के सिद्धांत, जो आपका प्लवन का नियम, मतलब बोलते हैं ना एक बटे दसवां भाग, मतलब कि बर्फ को आप डाल दीजिए, ठीक है, तो आपका एक बटे दसवां भाग वहाँ पर कह सकते हैं दिखेगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, यहाँ पर कह रहा है आपसे कि डेक्कन, डेक्कन अधिकता के उत्तर पूर्व में कौन सा अधिकता है? देखो प्रश्न थोड़े से टफ ही मिलेंगे आपको कि डेक्कन अधिकता के उत्तर पूर्व में कौन सा अधिकता है।
तो ये जो आपका है ये आपका छोटा नागपुर का जो अधिकता है, मतलब कि यहाँ पर डेक्कन, डेक्कन आपने आपको बताया था बंगाल की खाड़ी के पॉइंट में, ठीक है। तो आपका यहाँ पर जो जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर फर्स्ट हो जाएगा, छोटा नागपुर की अधिकता क्या है। और छोटा नागपुर पठार इसे भारत का रूर भी कहा जाता है, ठीक है, भारत का रूर भी कहा जाता है, ठीक है। और कह सकते हैं कि रूर क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें खनिज पठार बहुत, खनिज जो हैं वो बहुत ज़्यादा इसमें से आपके मिलते हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न को आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि बारंबार होने वाली बारिश और प्रकाश किस क्षेत्र के विकास के लिए उपयुक्त है। देखिए अगर बार बार बारिश होती है और प्रकाश होता है तो ये कह सकते हैं कि वनों के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त होता है, ठीक है। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, वन के लिए सबसे आपका उपयुक्त होता है, ठीक है। और देखा जाए तो आपके विषुवतीय क्षेत्र की ये विशेषता आपको ज़्यादा देखने को मिलती है, है ना, क्योंकि आपने देखा होगा सवाना घास के मैदान, ठीक है, सवाना घास के मैदान इसी के कारण से कहते एक प्रकार के हैं। और भारत में देखा जाए तो वन जो आपके 20% से ज़्यादा आपके इसी प्रकार के वन आपके हैं, ठीक है। अगले प्रश्न को आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि एक कृषक के द्वारा एक ट्रैक्टर का क्रय किया जाता है, एक कृषक के द्वारा एक ट्रैक्टर का क्रय क्या है, क्रय यहाँ पर पूछा है, क्रय क्या है, क्रय तो क्रय जो आपका होता है वह एक नियत निवेश होता है। क्या होता है, ये नियत निवेश होता है। जो जैसे ट्रैक्टर लेते हैं तो नियत निवेश आपका होता है, मतलब कि निवेश कर उत्पादन और आय में वृद्धि करता है, ठीक है। मतलब देखो जब ट्रैक्टर आप खरीद लेंगे तो निवेश कर क्या होगी, उत्पादन होगा और आय में वृद्धि हो जाएगी, इस प्रकार से कह सकते हैं नियत आपका निवेश हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा आपसे, कह रहा आपसे हिमालय के स्थान पर कौन सा सागर विद्यमान था। पहले देखो क्या था कि हिमालय जो था वो हिमालय की जगह एक सागर था, वो सागर आपका कौन था, तो ये था टेथिस सागर, ठीक है। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा टेथिस सागर। जो आपकी प्लेट है वो आपकी चाइना प्लेट से टकराती है, लेकिन इसके पहले जो आपका था तो वो आपके यहाँ पर सागर था। अब ये क्या है कि ये प्लेट आपकी जो आपकी एशियाई प्लेट हो गई, ये इधर की प्लेट हो गई, एशियाई प्लेट इधर से आ रही है, इधर से ऑस्ट्रेलियन प्लेट आई, तो इसमें से जो जमा हुआ बीच का कचरा था वो धीरे धीरे उठ रहा है, वही आप कह सकते हैं हिमालय बन गया, ठीक है। तो याद रखिए टेथिस सागर जो पहले था, ठीक है, अब वहाँ पर आपका हिमालय है, इसी कारण नवीन पर्वत बोला आपको बोला जाता है। अगला है कि कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है। हरे प्रकाश को उत्सर्जित करने वाला जो आपका ग्रह है वो आपका कौन सा है, तो याद रखिए ये जो ग्रह है वो आपका है यूरेनस, ठीक है। कौन सा है, यूरेनस ग्रह है जो कि हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है।
अरुण ग्रह की बात करें तो अरुण ग्रह की जो तीसरा बड़ा उपग्रह है उसकी खोज आपके विलियम हर्शेल के द्वारा की गई थी, ठीक है। और ये भी जो आपका है यूरेनस, ये कह सकते हैं शुक्र की तरह पूर्व से पश्चिम घूमता है, ठीक है। सभी ग्रह जो होते हैं वो पश्चिम से पूर्व घूमते हैं, लेकिन जो आपका यूरेनस है और आपका शुक्र ग्रह है ये आपके कह सकते हैं उल्टा घूमते हैं, ठीक है, ये आपके पूर्व से पश्चिम घूमते हैं, ये पॉइंट याद रखना है। और इसका जो औसत तापमान होता है वो 18 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। और अगले प्रश्न को ओर बढ़ते हैं, कह रहा आपसे यहाँ पर अगला पॉइंट कि मैरिस शब्द किस देश के आदिवासी लोगों के लिए प्रयुक्त होता है? मैरिस, मैरिस शब्द जो प्रयोग होता है वो आपकी किस देश के यहाँ पर आदिवासियों के द्वारा? तो याद रखिए दक्षिण अमेरिका, ठीक है, जो आपके आ, कह सकते हैं दक्षिण अमेरिका के हैं आदिवासी, वो लोग मैरिस का प्रयोग करते हैं, ठीक है, मैरिस का प्रयोग करते हैं। और वहीं पर देखा जाए न्यूजीलैंड के पूछ लेता है जो आपके न्यूजीलैंड के आदिवासी का नाम क्या होता है, तो न्यूजीलैंड के आदिवासियों का नाम होता है माओरी, ठीक है, क्या नाम होता है? माओरी होता है, ये पॉइंट याद रखना है, ठीक है। और ग्रीनलैंड के जैसे होता है तो ग्रीनलैंड में आपकी स्कीमो मिलता है, ठीक है। और वहीं पर आपका दिया गया है जैसे कि आपका पिग्मी जनजाति आपको कांगो क्षेत्र में मिलती है, बुशमैन कालाहारी मिलती है, ठीक है। तो अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, पॉइंट आपसे यहाँ पर अगला कह रहा है कि विश्व में कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? कॉफ़ी का सबसे बड़ा जो उत्पादक है वो आपका कौन सा है? तो जवाब यहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा? दस का। तो बिल्कुल सही है, जो ब्राज़ील है, ठीक है, ब्राज़ील है, ये आपका कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक है, ठीक है। और भारत में देखा जाए तो भारत में कॉफ़ी जो होती है वो कर्नाटक राज्य में सबसे अधिक होती है, ठीक है। कॉफ़ी की तीन किस्में होती हैं, वो आपकी होती है अरेबिका, एक होता है रोबस्टा, एक होता है लाइबेरिका, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए, और भारत में जो होती है आपकी चाय, कॉफ़ी, भारत में जो कॉफ़ी होती है, ठीक है, वो ज़्यादा से ज़्यादा जो आपकी होती है वो आपकी अरेबिका, ठीक है, अरेबिका, ये कॉफ़ी आपकी ज़्यादा होती है, इसका उत्पादन ज़्यादा होती है, ठीक है। अगले प्रश्न को आते हैं, प्रश्न आपसे कह रहा है यहाँ पर कि निम्न देशों में से किसे वर्ण भूमि कहा जाता है? वर्ण भूमि आपसे पूछा गया है कि यहाँ पर आपका वर्ण भूमि किसे कहते हैं, तो जवाब आपका क्या सही हो जाएगा? तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए नंबर बेल्जियम, ठीक है, बेल्जियम को वर्ण भूमि कहा जाता है, ठीक है। जैसे कि आपका बेल्जियम नाम सुने होंगे, बेल्जियम सुना है, बेल्जियम तो आपका दिख ही रहा होगा, है ना। और वहाँ पर बेल्जियम में एक पॉइंट है कि कॉकपिट ऑफ यूरोप, एक पॉइंट और दिया जाता है कॉकपिट ऑफ यूरोप, ये भी बेल्जियम को ही कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा होगा, कह रहा आपसे कि पश्चिम बंगाल में रानीगंज क्षेत्र किस लिए विख्यात है? रानीगंज, रानीगंज जो आपका है यह आपके कोयला क्षेत्र है। रानीगंज कैसा है? ये कोयला क्षेत्र है जो कि पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। और यहाँ पर जैसे कि जो आपका झारखंड है, झारखंड में आपकी यूरेनियम की खानें बहुत ज़्यादा होती हैं। यूरेनियम जो है कि झारखंड के जादूगोड़ा से निकाला जाता है, ठीक है। अगले प्रश्न कराते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि सागर तट की ओर जाने वाले तरंग को क्या कहते हैं? सागर तट की ओर जाने वाले, सागर तट की ओर जो आपकी जाने वाली आपकी तरंगें होती हैं उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं? तो देखो सागर तट अर्थात कह सकते हैं कि इन्हें हम लोग जो बोलते हैं वो आपका जो बोलते हैं भाटा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भाटा। अब देखिए ये भाटा मतलब क्या हुआ कि पहले क्या होता है, पानी जो ज्वार होता है, ज्वार में क्या होता है, पानी सिमटता है। फिर जब ज्वार आता है वो सागर तट की ओर आता है, सागर तट की ओर आता है तो उसे हम लोग भाटा कहते हैं। मतलब पानी के उठने की क्रिया को ज्वार, और जब भी पानी नीचे गिरता है उसे भाटा कहते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो लगभग छः घंटे तक पानी धीरे धीरे ऊपर जाता है, फिर छः घंटे के बाद धीरे धीरे नीचे पानी आ जाता है, ठीक है। और ये प्रक्रिया लगातार समुद्र में होती रहती है, इसी कारण पानी लगातार समुद्र का स्थिर नहीं होता है, चारों तरफ हिलता ही रहता है, ठीक है। अगला है कि प्रवाल द्वीप इनमें से क्या होते हैं? प्रवाल द्वीप आपने नाम सुना होगा ना। प्रवाल द्वीप जो होते हैं वे अंतःस्थलीय समुद्र होते हैं। क्या होते हैं? अंतःस्थलीय समुद्र होते हैं। और प्रवाल द्वीप कह सकते हैं मूंगा से बना हुआ होता है, हैं। और भारत का जो लक्षद्वीप है वो प्रवाल द्वीप से है। मतलब छोटे-छोटे जो आपके कह सकते हैं जीवाश्म होते हैं वो मर जाते हैं, कीड़े मकोड़े वही धीरे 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 एक चट्टान का रूप धारण कर लेते हैं, ठीक है। जो कि आपके कह सकते हैं कि जो आपका केरल में आपने नाम सुना होगा ना, जो इसके बगल में जाएंगे तो लक्षद्वीप मिलता है। तो लक्षद्वीप जो बना है वो प्रवाल भित्ति से ही बना है। और विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ऑस्ट्रेलिया में है, जिसे हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं जिसे मूंगे की चट्टान के नाम से जानते हैं, ग्रेट बैरियर के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, यहाँ पर कह रहा है कि भारत के राज्यों में से प्रति वर्ग किलोमीटर अधिकतम जनसंख्या के घनत्व वाला राज्य। तो जनसंख्या घनत्व आपको पता है कहाँ पर आपके है, तो आपके बिहार में है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व कहाँ पर है? बिहार में है। यहाँ पर 1102 लोग प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रहेगा, ठीक है। वहीं पर दूसरा स्थान तो पश्चिम बंगाल का था पहले, मतलब ये दो हज़ार, अ, कह सकते हैं एक में थोड़ा परिवर्तन हुआ था, 2011 में आपका दूसरा आ गया था, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, जो 2000, अ, कह सकते हैं एक था, 2001 में जनगणना हुई थी तो उसमें स्थान बिहार का था, है ना, ले और पहला स्थान पश्चिम बंगाल का था। लेकिन अब क्या है, 2011 की जनगणना में बिहार आपका पहले स्थान पर आ गया है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि भारत में निम्न जनजातियों में से किसके नाम पर प्राचीन भूवैज्ञानिक इतिहास के महाद्वीप का नाम रखा है?
तो ये जो आपकी एक जनजाति है, वो जनजाति है उसके नाम पर प्राचीन भूभाग जो आपका प्राचीन भूवैज्ञानिक इतिहास के महाद्वीप का जो नाम रखा है वो आपकी गोंड, ठीक है, गोंडवाना लैंड दो नाम सुना है तो आपका गोंड आपका हो जाएगा। जो गोंड जनजाति है ना, तो गोंड जनजाति के नाम पर ही प्राचीन भूवैज्ञानिक इतिहास के महाद्वीप का नाम रखा है। और गोंडवाना लैंड भारत का नामकरण किया गया और गोंडवाना भारत की सबसे बड़ी आपकी जनजाति है गोंड। गोंड जनजाति आपने है, यह भारत की सबसे बड़ी जनजाति है, ठीक है। अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है आपसे यहाँ पर कि किस अवधि में पूरा भारतवर्ष दक्षिणी पश्चिमी मानसून के प्रभाव में आ जाता है। दक्षिणी पश्चिमी मानसून अर्थात जो आपका भारत है तो दक्षिण आपके यहाँ पर ये पश्चिम ये अर्थात जो केरल वाला मानसून या अरब वाला मानसून है, ये पूरी तरीके से भारत में जो आपके प्रभाव में आ जाता है वो आपका कब आ जाता है? तो याद रखिएगा ये आपके 20 से 30 जून के बीच में, 20 से 30 जून के बीच में ये कह सकते हैं आ जाता है प्रभाव में। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर थर्ड हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है आपसे यहाँ पर कि निम्न में से किसे भोर का तारा कहते हैं। निम्न हो गया यहाँ पर, तो निम्न में भोर का तारा किसे कहते हैं? तो भोर का तारा किसे बोलते हैं? सांझ का तारा या भोर का तारा बोलते हैं, वो आपके शुक्र को बोलते हैं, ठीक है। शुक्र को सुबह का तारा, सांझ का तारा, है ना, इसे बोला जाता है। और यह पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा होता है, ठीक है। पृथ्वी का निकटतम तारा अगर आपका यही है, ठीक है। और इसे पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है, ठीक है। ये पॉइंट याद रखना, पृथ्वी के पास में आपका यही है, आपके पास में, ठीक है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है कि पृथ्वी द्वारा सौर ऊर्जा प्राप्त करने की विधि, पृथ्वी द्वारा जो सौर ऊर्जा प्राप्त की जाती है, ये जो विधि कहलाती है वो आपकी विकिरण विधि कहलाती है। क्या कहलाती है? विकिरण विधि आपकी कहलाती है, ठीक है। और यहाँ पर कह सकते हैं वायुमंडल बहुत जो विकिरण होता है उसी के द्वारा गर्म हो जाता है, ठीक है, इसी कारण गर्म हो जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया है यहाँ पर कि भारत में सबसे अधिक उपभोग में आने वाला जो प्रधान सामान्य अन्न कौन सा है? मतलब देख सकते हैं कि भारत में सबसे अधिक जो प्रयोग किया जाता है वो आपका चावल है, ठीक है। खाद्यान्न के रूप में जो सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है चावल होता है। आप लोग गेहूं मत लगाइएगा, चावल का प्रयोग ज़्यादा होते, पूरे भारत की बात हो रही है, यूपी की बात नहीं हो रही है, ठीक है, सिर्फ आपके कह सकते हैं पूरे भारत की बात हो रही है। अगले प्रश्न को और बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है, कह रहा आपसे वायुमंडल के किस परत का नाम, उस परत का नाम क्या है जिसमें मौसम की सभी परिघटनाएं होती हैं? तो वायुमंडल की उस परत का नाम क्या है जिसमें से मौसम की सभी परिघटनाएं होती हैं? तो ये आपका कौन सा होता है भैया? तो ये आपका है क्षोभ मंडल, ठीक है। क्षोभ मंडल हमने बताया था पृथ्वी की पांच परतें, जो पहले नीचे की परत होती है और सबसे कम ऊंचाई होती है वो क्षोभ मंडल की ही होती है, ठीक है। लगभग देखा जाए कि ध्रुवों में आठ किलोमीटर होती है और विषुवत रेखा पर आपकी अठारह किलोमीटर की ऊंचाई होती है, ठीक है। ये आपके क्षोभ मंडल में, और क्षोभ मंडल को संवहन मंडल भी कहते हैं, क्षोभ मंडल को संवहन मंडल और अधोमंडल भी कहा जाता है, ठीक है।
और यहाँ पर अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे भारत में सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फार्म कहाँ है? भारत में सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फार्म जो आपका है वो आपकी कहाँ पर है? तो ये पड़ता है आपके, आपके सूरतगढ़। कहाँ पर? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, सूरतगढ़ में सबसे बड़ा आपका कृषि प्रायोगिक फार्म है। सूरतगढ़ कहाँ पड़ता है? तो ये आपके कह सकते हैं कि आपके कर्नाटक में पड़ता है। ये कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में ये पड़ता है, कर्नाटक में, ठीक है। और अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि निम्न में से किस क्षेत्र से भूमध्य रेखा गुजरती है? तो भैया भूमध्य रेखा जो गुजरती है तो आपको नंबर बिल्कुल पता है कि जो आपका अफ्रीका महाद्वीप है वहाँ से आपकी तीनों रेखाएं आपकी गुजरती हैं, भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा, तीनों रेखाएं आपकी यहाँ से गुजरती है, ठीक है। और यहाँ पर देखो भारत, अरब, चीन, यहाँ से आपकी कोई आपकी कह सकते हैं कि ये भूमध्य रेखा आपकी नहीं गुजरती है। देखो भारत से जो गुजरती है वो आपकी कर्क रेखा गुजरती है, तो आपको पता ही होगा, है ना। और यहाँ पर अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कह रहा आपसे कि कोचीन रिफाइनरी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? कोचीन रिफाइनरी, और कोचीन रिफाइनरी जो आती है ये एक सार्वजनिक क्षेत्र की आपकी है, कह सकते हैं रिफाइनरी, ठीक है, सार्वजनिक क्षेत्र की आपके अंतर्गत आती है। मतलब सरकारी क्षेत्र को सार्वजनिक क्षेत्र कहते हैं। काफ़ी बच्चों को ये नहीं पता होता है कि जो आपकी सार्वजनिक क्षेत्र मतलब क्या है, तो आपका ये कह सकते हैं कि सरकारी क्षेत्र को सार्वजनिक क्षेत्र कहते हैं, ठीक है। और संयुक्त क्षेत्र क्या होता है? तो संयुक्त क्षेत्र होता है जिसके अंतर्गत सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दोनों आते हैं। कभी-कभी मिश्रित क्षेत्र भी नाम सुने होंगे, तो मिश्रित क्षेत्र होता है सार्वजनिक और निजी के सह अस्तित्व के साथ-साथ अलग-अलग भी कार्य करते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे निम्न में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस है? कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस है? तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ग्रीन हाउस गैस में सर्वाधिक जो इफेक्ट डालती है वो आपकी जो होती है कार्बन डाइऑक्साइड। याद रखिए सी ओ टू गैस जो होती है वो आपकी ग्रीन हाउस गैस होती है, ठीक है। सूर्य से आने वाली किरणें इसी में आपकी देखते हैं पृथ्वी तल में ज़्यादा गर्मी होती है, क्यों? क्योंकि कार्बन के कण होते हैं वो आपके सूर्य की ऊर्जा को अवशोषित करते हैं और टेम्परेचर बढ़ा देते हैं, तो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ठीक है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होती है वो कह सकते हैं कि ओजोन परत को क्षरण करती है, वो ओजोन परत को यहाँ पर कह सकते हैं क्षरण करती है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि निम्न में वह नदी कौन सी है जिसके बारे में आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच जल विवाद है? तो याद रखिए जल विवाद भी आपका रहता है, ठीक है। कोई कहता है हम इतना पानी लेंगे, कोई कहता है उतना पानी लेंगे, है ना। तो ये जो आपका रहता है वो कह सकते हैं कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच जल विवाद जो चल रहा है वो आपकी कृष्णा नदी, ठीक है, कृष्णा नदी वाली, कृष्णा नदी को लेकर आपको कह सकते हैं ये विवाद है। अब इससे पॉइंट और बनते रहते हैं। कृष्णा नदी पर एक परियोजना है, कौन सी? नागार्जुन सागर परियोजना इसी नदी पर आपका बना है, ठीक है। अच्छा, अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। पॉइंट आपसे अगला पूछा गया है कि आबू पहाड़ियों का गुरु शिखर किस पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है?
आबू पहाड़ियों का गुरु शिखर वो आपकी कह सकते हैं किस पर्वत का है, तो बिल्कुल इजी है। हमेशा से हमने आपको पढ़ाया कि अरावली पर्वत की जो सबसे ऊंची चोटी आपकी गुरु शिखर है, लगभग देखा जाए तो 1722 मीटर की इसकी ऊंचाई होती है, ठीक है। और गुरु शिखर की जो पश्चिम और पश्चिम पश्चिम से माही और लूनी नदी आपकी यहाँ पर निकलती रहती हैं, ठीक है, निकलती हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है कि मेघना निम्न से किस न, किस किन दो नदियों के सम्मिलित धारा है। मेघना, मेघना हमने आपको बताया था ना कि मेघना जो आपका है वो आपकी कह सकते हैं गंगा और ब्रह्मपुत्र, गंगा और ब्रह्मपुत्र जब मिल जाती हैं तब उसको हम लोग बोलते हैं मेघना, ठीक है। मेघना जो गंगा नदी होती है इसको हम लोग कह सकते हैं पद्मा बोलते हैं, और जो आपकी ब्रह्मपुत्र नदी होती है इसको हम लोग जमुना बोलते हैं। जब दोनों मिल जाती हैं तो इसे हम लोग मेघना बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर कह सकते हैं अगले प्रश्न की ओर कह रहा आपसे यहाँ पर कि निम्न में से वह नदी कौन सी है जो पूर्व से पश्चिम दिशा को बहती है और ज्वार नदमुख बनाती है। देखो पूर्व से पश्चिम बहे और ज्वार नदमुख अर्थात एस्चुरी का निर्माण करे। तो ये जो आपकी नदी है वो आपकी कौन सी भैया, तो ये नदी आपकी नर्मदा नदी। हमने आपको बताया था कि ये जो आपकी नदी है वो आपकी अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है और इधर आपके पर्वत ज़्यादा ऊंचाई से गिरती है, इसलिए यहाँ पर प्रपात का निर्माण करती है। तो आपकी कौन सी नर्मदा नदी है, ठीक है। अगला प्रश्न को और बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि किस प्रदेश की विशिष्ट वनस्पति का वितरण मुख्य रूप से किसके द्वारा निर्धारित होता है। किसी प्रदेश में आप करिए, यहाँ पर किसी शब्द है, किसी प्रदेश की विशिष्ट वनस्पति का वितरण मुख्य रूप से जो निर्धारित होता है वो किसके द्वारा, तो मुख्य रूप से देखा जाए तो आपका यहाँ पर जो कह सकते हैं अक्षांश होता है, अक्षांश निर्भर करता है, फिर आपका जल निर्भर करता है, ठीक है, हवा निर्भर करती है। तो अक्षांश वाला जो आपका है वो आपका सी नंबर कि हवा, पानी और अक्षांश ये मुख्य रूप से कह सकते हैं निर्भर करते हैं, क्योंकि जो अक्षांश की ऊंचाई के आधार पर तापमान और मिट्टी को प्रभावित हो तो प्रभावित करता है। अर्थात जो अक्षांश होता है तो वो ऊंचाइयों को प्रभावित करता है, ठीक है, ऊंचाई के आधार पर तापमान प्रभावित करती हैं और तापमान के कारण मिट्टी और वनस्पतियों में प्रभाव होते हैं, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट आपके होते हैं, ठीक है। तो ये रहे आपके तीस प्रश्न और काफ़ी अच्छे प्रश्न थे। आपने देखा कि ऐसे प्रश्न आपकी एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और छोटे नहीं बड़े लेवलों में पूछे जाते हैं। तो हमने बताया कि डेली का डेली अगर टेस्ट लगाते हैं तो उम्मीद रखिए कि आपको जीके हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पर कह सकते हैं आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। और धीरे-धीरे और बूंद-बूंद से ही घड़ा भरता है, एक दिन वीडियो देख लेने से घड़ा नहीं भर जाएगा। काफ़ी बच्चे एक दिन वीडियो देख लेंगे, फिर इसके बाद वीडियो देखेंगे ही नहीं, फिर पेपर के समय किताबों को ये किताब वो किताब ये किताब घूमते रहेंगे, पीडीएफ ढूंढेंगे, चैनल ढूंढेंगे कि कौन सा वीडियो हम पढ़ लें, लेकिन अगर पहले से आपने योजना बना लिया है कि हमको इस एग्ज़ाम में फाइट करना है तो योजना पहले से बनाना पड़ता है और पहले से ही पढ़ाई करना पड़ता है, ठीक है। थोड़े थोड़े करके आप डेली पढ़िए तो हंड्रेड परसेंट आपको सफलता मिलेगा, ठीक है। एक दिन में सफलता नहीं मिलती है, लेकिन एक ना एक दिन ज़रूर सफलता मिलती है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं और यहाँ पर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर दीजिए कि आप लोग किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। ऑफलाइन कमेंट जरूर करिए कि आप लोग किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में। आप लोग ऑफलाइन कमेंट जरूर करिएगा कि आप लोग किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ताकि हमें पता चल पाए कि आप लोग किस किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।